Hey hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। फिर से एक बार हम देखेंगे आज आपके पर्सन की एनर्जी कैसी है, क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में। अगर आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हैं, अगर आप सिंगल हैं, मैरिड हैं और किसी से आप रिलेशनशिप में हैं, चाहे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो सकता है, आप डिवोर्सी हो सकते हैं, किसी को चाहते हैं, आप सिंगल हो सकते हैं, जिस भी व्यक्ति से आप प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, लेकिन अभी रिश्ता टूटा हुआ है या फिर डिस्टेंस है, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, तो प्लीज़ उस पर्सन को याद कीजिए ताकि उनकी एनर्जी आपके एनर्जी के साथ कनेक्ट हो सके और हमको कुछ ना कुछ गाइडेंस यहाँ पर मिल सके कि वो क्या सोच रहे हैं इस वक्त आपके बारे में। अगर आप PERSONAL READING लेना चाहते हैं और डिटेल में जानना चाहते हैं अपनी लव लाइफ के बारे में, अपनी करियर के बारे में, अपनी बिजनेस, जॉब या हेल्थ के बारे में, तो मुझसे आप PERSONAL READING ले सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, साथ ही साथ डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर मिलेंगे। अगर आप NAME CORRECTION करना चाहते हैं या फिर नए बच्चे के लिए नेम, अ, आप रखना चाहते हैं तो आपको गाइडेंस मिल सकते हैं। साथ ही साथ VAASTU अगर आप चेक करना चाहते हैं अपने घर का, अपने ऑफिस का, तो भी आप मुझसे PERSONAL READING के थ्रू बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ मोबाइल नंबर भी आप अपना चेक कर सकते हैं कि कहीं आपके लिए अपना नंबर तो अनलकी नहीं है, या फिर अपने लकी कलर्स, लकी नंबर्स भी जान सकते हैं। तो चलिए पो-, जल्दी से पॉजिटिविटी के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं और कनेक्ट होने की कोशिश करते हैं यूनिवर्स के साथ और जानते हैं कि आज आपके पर्सन की एनर्जी कैसी है, क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में और आगे वो क्या कदम उठाएँगे, नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है। तो आपको कैंडल के फ्लेम के ऊपर फोकस करके अपने पर्सन, अपने पार्टनर का नाम लेना है 3 से 7 बार। उनका चेहरा याद कीजिए, उनके साथ बिताया हुआ वक्त याद कीजिए। The most beautiful moments, the most romantic moments. Angels और यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें। आर्क एंजल माइकल मुझे प्लीज गाइड करें। आर्क एंजल गैब्रियल मुझे प्लीज गाइड करें। पॉजिटिव रहिए। बहुत ही अच्छी एनर्जी आ रही है यहाँ पर, जैसे कि ड्रॉप्स गिर रहे हैं, ऐसा लगता है ना कि अगर कोई नहीं मान रहा था इस रिश्ते को, या फिर किसी ने बोला था आपको या आपके पर्सन को कि ये रिश्ता मंजूर नहीं है, वो लोग मानने वाले हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है, क्योंकि एनर्जी पॉजिटिव आ रही है। आप दोनों का रीयूनियन मुझे दिखाई देता है। अगर फैमिली की वजह से आप सेपरेट हुए थे या फिर किसी भी थर्ड पार्टी की वजह से आप दूर हुए थे, तो वही थर्ड पार्टी आपको एक करने की कोशिश करते हुए मुझे नजर आता है। यानी कि अपना जो, आपका जो मैनिफेस्टेशन है, आपका जो सपना है, वो कहीं ना कहीं सच होते हुए मुझे नजर आता है। क्योंकि इतना दिन आप तड़पे हैं ना, इतना दिन आपने इंतजार किया है, इस, ये पर्सन का कॉल या मैसेज या फिर ये आपको क्यों नहीं रिप्लाई देते, ये सोच सोच कर आपका जैसा दिमाग ही खराब हो गया था। लेकिन अभी मुझे यहाँ पर लगता है कि फुल मून की एनर्जी इस पर्सन के बिहेवियर में, पर्सन के थॉट प्रोसेस में बहुत बड़ा चेंज लेकर आएगी। और ये पर्सन, चाहे वो पर्सन मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं, आपकी तरफ आने की कोशिश करते हुए मुझे नजर आ रहा है। ऐसी मुझे वाइब्रेशन, स्ट्रॉन्ग वाइब्स है किसी की, कि किसी की फैमिली ने इनको बोला है कि चलो अपनी खुशियां तुम जी लो या जो तुम चाहते हो वो करो, क्योंकि उन्होंने देखा है अपने, अ, बेटे का या अपनी बेटी का दुख और वो नहीं चाहते कि और वो तकलीफ में जाए, इसलिए इनकी फैमिली मानते हुए मुझे नजर आता है। तो अगर आप में वो सिचुएशन थी जहां पर फैमिली के वजह से आप दोनों सेपरेट थे, या फिर फैमिली के वजह से, फैमिली के प्रेशर की वजह से आपके पर्सन आपको अवॉइड कर रहे थे, तो अभी नहीं करेंगे। अभी इनकी तरफ से कॉल मैसेजेस आ सकते हैं। स्ट्रांगली मुझे कम्युनिकेशन, अ, की यहाँ पर वाइब्स आ रही है, स्ट्रांग वाइब्स हैं कि ये पर्सन बात करना चाहते हैं, कुछ गुड न्यूज़ आपकी ज़िंदगी में आने वाली है और जो चीज़ का आपने इंतज़ार किया वो कहीं ना कहीं पूरी हो जाएगी। आपका सपना पूरा होते हुए मुझे यहाँ पर फील हो रहा है। मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि आपका बर्थडे, अ, जैसे कि जून में है, जून में था, अ, या फिर आपका बर्थडे मई में था, या फिर जनवरी फरवरी में था, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। मतलब ये छः दिन ना आपके बहुत ही बुरे गए हैं, छः महीने, सॉरी, छः महीने आपके बहुत ही बुरे गए हैं। जैसे कि जनवरी से जब से ये साल शुरू हुआ है ना, ऐसा लगता है कि आपका कुछ भी सही नहीं हो रहा है, चाहे लव लाइफ में या रिलेशनशिप्स में। सिर्फ इस पर्सन के साथ रिलेशनशिप नहीं, बाकी दोस्तों के साथ भी आपके जैसे झगड़े होते हैं या फिर नाराजगी रहती है, या फिर आपको कोई नहीं समझ रहा है। आपके इंटेंशंस तो बहुत क्लियर है, आपका इरादा बहुत ही सही दिखाई देता है, आपकी सोच भी बहुत ही पॉजिटिव है, लेकिन ऐसा कुछ हो जाता है कि सामने वाला आपको मिसअंडरस्टैंड कर देता है या फिर आपको ही गलत ठहराता है। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर मुझे आ रही है कि आप परेशान हैं कि क्या हो रहा है मेरे साथ।
कि क्यों ये सब मेरे साथ ही हो रहा है, कि कुछ भी सही नहीं हो रहा है। तो ऐसा लगता है ना कि वो जो फेज था आपका वो खत्म हो रहा है, बुरा वक्त आपकी जिंदगी से निकल कर एक अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में शुरू हो रहा है। A new beginning, I can see strong vibes of a new beginning, a new phase. You are entering a new phase in your life, a beautiful phase where you'll experience uh, unconditional love, happiness, joy, success, growth. ये सब सपने आपके सच होते हुए मुझे यहाँ पर फील हो रहा है कि कुछ तो ऐसी बात आप सुनेंगे, आप देखेंगे जिसका आपने सोचा भी नहीं, जिसके बारे में, या फिर इमेजिन भी नहीं किया कभी आपने, मतलब आ, जैसे कि सपने भी, भी नहीं सोचा है कि ऐसे कुछ हो सकता है अचानक सा। तो एक अलग मोड़ पर आपकी जिंदगी जा रही है। और जो मैनिफेस्ट आप कर रहे हैं अपनी सोलमेट के लिए, अपनी डिवाइन कनेक्शन के लिए, वो कहीं ना कहीं आपका यूनिवर्स उस फेवर में काम करते हुए मुझे नजर आ रहा है। साथ ही साथ ब्लेसिंग्स है, डिवाइन ब्लेसिंग्स है आपके रिश्ते के ऊपर, और आपकी जो नेगेटिविटी है वो खत्म हो रही है। नेगेटिविटी को खींच रहा है यूनिवर्स और एक पॉजिटिव ऑरा आप क्रिएट कर रहे हैं। चाहे आप बहुत सारा जैसे कि सॉल्ट वाटर बाथ लेते हैं, रोज़ वाटर बाथ लेते हैं, या फिर क्रिस्टल हीलिंग करते हैं, आजकल मेडिटेशन करते हैं, योगा करते हैं, तो ये सब चीज़ें आपकी ऑरा को पॉजिटिव बना रहा है। जब आपका ऑरा ही पॉजिटिव होगा तो लोग साथ ही साथ ये पर्सन सभी आकर्षित होंगे आपकी तरफ, आपको समझेंगे, आपको प्यार करेंगे। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है आपकी ज़िंदगी में प्यार की कमी मुझे दिखाई देती है। सब कुछ होगा आपके पास, धन दौलत, घर, बंगला, गाड़ी, सब कुछ, प्यार की कमी मुझे स्ट्रांगली महसूस हो रही है यहाँ पर। तो जो राशियां आज मुझे यहाँ पर या ज़ोडिएक साइंस जो मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली फील हो रहे हैं उसमें है वर्गो यानी कि कन्या राशि, एक्वेरियस कुंभ राशि, पाइसस मीन राशि, उसके बाद है लीवो सिंह राशि, उसके बाद एरीज यानी कि मेष राशि स्ट्रांगली मुझे दिखाई देती है एरीज। नेक्स्ट है सैजिटेरियस धनु राशि और स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि। सैजिटेरियस लोग जो है ना, यहाँ पर मुझे सैजिटेरियस धनु राशि वाले बहुत स्ट्रांगली फील हो रहे हैं। ऐसे फील हो रहा है ना यहाँ पर कि आपके पर्सन हो सकते हैं सैजिटेरियस या आप हो सकते हैं। ऐसे लोग थोड़े से मूडी टाइप के होते हैं, यानी कि अगर सुबह इनका हैप्पी मूड रहेगा तो शाम को बहुत ही लेजी बन जाएंगे या फिर नेगेटिव थॉट्स, या अगर शाम को अच्छा मूड रहेगा रात को सोते वक्त भी अच्छा रहेगा मूड और सुबह अचानक बदल जाएगा।
तो धनु राशि के वालों के थोड़े से मूड स्विंग्स होते हैं, आपने एक्सपीरियंस किया होगा अगर आप सैजिटेरियस हैं धनु राशि वाले, या फिर आपके पार्टनर धनु राशि वाले हैं, तो ज़रूर आप देखेंगे कि कुछ भी सही नहीं होता। अभी बोलेंगे कि कार से जाना है, तुरंत बोलेंगे कि बाइक से जाना है, कभी बोलेंगे फ्लाइट से जाना है। मतलब इनका कुछ भी, जैसे कि ना मिस्टीरियस पर्सन, कुछ भी पता नहीं कि इनके थॉट्स कब चेंज हो जाएंगे, सिचुएशन कब चेंज हो जाएगी। अभी ये कह सकते हैं कि डिनर के लिए बाहर जाएंगे, थोड़े टाइम में बोलेंगे नहीं कैंसिल करते। मतलब कुछ भी इनका सही नहीं रहता है कि कब क्या हो सकता है, अनप्रेडिक्टेबल। तो मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है ये पर्सन को ना आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा पसंद है। आपका इन्होंने कहा भी होगा कि तुम्हारी आवाज़ सुनकर मुझे कुछ होता है, फीलिंग्स मुझे डेवलप होती है, या मैं फील करता हूँ या करती हूँ, क्योंकि आपका आवाज़ इतना रोमांटिक है ना, ऐसा लगता है कि आप छः तारीख को बॉर्न हो सकते हैं, आप पंद्रह तारीख को बॉर्न हो सकते हैं, या फिर आप चौबीस तारीख को बॉर्न हो सकते हैं। स्ट्रांगली मुझे यहाँ पर लगता है कि आपका वीनस बहुत स्ट्रांग है, आपका एक ऑरा है, आपका एक अट्रैक्शन है जहाँ पर लोग फिदा होते हैं। और वो जो आप फील करते हैं ना अटेंशन, आपको अटेंशन बहुत मिलता है, या फिर आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा अटेंशन मिलता है। जहाँ पर भी ये जाते हैं ना, लोग मुड़कर ज़रूर देखते हैं इनकी तरफ या आपकी तरफ। तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि बीच में आपका वीनस प्लैनेट ओवर था या फिर अंडर गया था, जो काम नहीं कर रहा था, और थोड़ा सा उसकी वजह से रोमांटिक लाइफ में या रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स थे। तो अभी मुझे छः नंबर की एनर्जी यहाँ पर फील हो रही है। ऐसा लगता है कि आपका वीनस बहुत स्ट्रांग हो गया है और जिसकी वजह से अभी आपके पार्टनर आपकी तरफ आना चाहते हैं या ऑलरेडी आ चुके होंगे, या इनकी तरफ से कॉल मैसेज बहुत दिन के बाद आपको अचानक आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई देगा, हे how are you, ऐसा कुछ, या फिर हाय बेबी वगैरह जो भी बोलते हैं प्यार से, वो कुछ मुझे ऐसा लगता है ना, वो मुझे फील हो रहा है यहाँ पर कि कम्युनिकेशन आप दोनों के बीच शुरू होने वाला है। स्ट्रांग मुझे आ, ऐसा लगता है कि वो नेगेटिव एनर्जी हट रही है आपके इसमें से, मतलब फुल मून आ गया ना तो नेगेटिव एनर्जी आपकी खींच ली है। वो जो आपका टेंशन था, आपका डिप्रेशन, मुझे ऐसा लगता है ना कि ख़त्म हो रहा है। मतलब इतनी आप चिंतित थे, आपको लगता था कि मेरा दुख सबसे ज़्यादा है और दुनिया में और किसी का दुख ऐसा नहीं हो सकता जितना कि मैं सफ़र कर रहा हूँ या सफ़र कर रही हूँ। लेकिन नहीं, आप अकेले नहीं हैं इस दुनिया में जो सफ़र कर रहे हैं, आप जैसे बहुत हैं।
तो यहाँ पर मुझे स्ट्रांग ऐसा लगता है कि आपकी रोमांटिक लाइफ में एक बदलाव आ रहा है। बहुत ज़्यादा आप ब्यूटीफुल लगने लगे हो, अपने आप को ऐसा लगता है कि मेंटेन किया है। कोई ऐसा लगता है मुझे आप योगा ज्वाइन किया है, हाल ही में आपने योगा क्लास ज्वाइन किया है या फिर जिम ज्वाइन किया है या फिर जैसे कि एरोबिक या जुम्बा क्लासेस ज्वाइन किया है या फिर डांस क्लास ज्वाइन किया है, ऐसा मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर लगता है। अपने आप को बहुत ज़्यादा मेंटेन करने लगे हैं, अपने आप को खूबसूरत बनाने लगे हैं। ये पर्सन को वही चीज़ आपकी बहुत अच्छी लगती है कि आप कितने फिट एंड फाइन हैं, उसके बारे में वो सोचते हैं और ये आपको नहीं खोना चाहते। भले इनके फैमिली इश्यूज हो सकते हैं या फिर थर्ड पार्टी आप दोनों के बीच, जिसके वजह से ये पर्सन थोड़े से नेगेटिव एनर्जी में चले गए थे, आपकी तरफ उतना सीरियस नहीं हो रहे थे, लेकिन अभी नहीं, अभी ये बिल्कुल आपको मिस नहीं करना चाहते, मतलब आपसे दूर नहीं रहना चाहते, डिस्टेंस नहीं क्रिएट करना चाहते। जो भी हो गया सो हो गया। अब ये पर्सन को सोचना है कि नहीं, अभी मुझे देर नहीं करनी है, इस मतलब आपकी तरफ आना ही है। वो उनका मन बार बार उनको मतलब जैसे कि वो कंट्रोल करना चाहते हैं, लेकिन उनका जो दिल है, उनका मन है, वो कहीं ना कहीं आपकी, आपको याद करता है, आपकी तरफ ज़्यादा उनका ध्यान है, आपके बारे में सोचना या फिर आपको याद करना, आपकी वॉइस मैसेजेस को सुनना, ये सब चीज़ें हो रही हैं। मतलब वो स्ट्रांगली यहाँ पर मुझे लगता है कि कम्युनिकेशन की वाइब्स है कि आई मिस यू, ये कहना चाहते हैं वो आपको कि कितना याद करके कितना परेशान रहे वो भी। जैसा आपको लगता था कि ये पर्सन पत्थर दिल है क्या जो मुझे नहीं याद कर रहे हैं, या मेरे लिए वक्त नहीं बाकी सबके लिए वक्त है। ये आपकी फीलिंग्स यहाँ पर है कि मेरे लिए वक्त नहीं बाकी सब दुनिया के लिए इसके पास वक्त है, ऐसी कुछ फीलिंग्स हैं। तो नहीं, भले ये दुनिया के साथ थे लेकिन उनके दिल में आप थे, आपको उन्होंने अलग नहीं किया अपने आप से, करना पड़ा किसी के वजह से, किसी के कहने से, लेकिन अभी नहीं रुकेंगे ऐसा मुझे लगता है। यहाँ पर मुझे थर्ड पार्टी ऐसा लगता है ना कि इनकी मदर हो सकती है, आपके पर्सन की मदर बहुत ही मुझे फेमिनाइन एनर्जी फील हो रही है। मदर हो सकती है या फिर इनकी चाची हो सकती है या दादी नानी हो सकती है कोई, तो जो बहुत ही ट्रेडिशनल और जैसे कि ना बहुत सोच समझ कर रिश्ता जोड़ने वाली या देखने वाली, मतलब पहले ज़माने में जैसा होता था ना कि रिश्ता जोड़ना है बस, वो बाकी कुछ कॉम्पेटेबिलिटी नहीं देखना है कि क्या मेरा लड़का मेरा जो भी इंसान है पर्सन है उसके साथ कंफर्टेबल है, ये सब नहीं देखना है, बस रिश्ता जोड़ना है। तो ऐसा नहीं होगा अभी, ये पर्सन अपने बारे में सोचेंगे, अपने चॉइस के बारे में सोचेंगे कि ये किसके साथ कंफर्टेबल है और अपनी फैमिली को ज़रूर मनाएंगे।
और मान भी गई है। बहुत से लोगों के ऐसे लगता है ना कि अगर फैमिली बीच में आ रही थी तो मान गई है और एक अच्छा न्यू बिगिनिंग आप दोनों के बीच शुरू हो रहा है। यहाँ पर ऐसा लगता है कि भगवान की ब्लेसिंग्स है आपके ऊपर और साथ ही साथ आपने जो मैनिफेस्ट किया है स्ट्रांगली वो मुझे फील होता है कि वो कंप्लीशन दिखा रहा है यहाँ पर मुझे। द वर्ल्ड का कार्ड यानी कि कंप्लीशन, सभी सपने आपके सच होने वाले हैं। एक न्यू फैमिली स्टार्ट करने वाले हैं आप इस, इस इंसान से जिससे आप प्यार करते हैं, जिससे आप मोहब्बत करते हैं। बस वो और आप, और कोई थर्ड पार्टी बीच में नहीं आएगी, आ ही नहीं सकती अभी। इतनी एनर्जी चेंज हो गई है ना आ, कि मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि ये पर्सन नहीं, नहीं रह सकते आपके बिना। इनका लेटर जैसे कि मुझे वी लेटर और विशाल नाम बहुत ही स्ट्रांगली यहाँ पर मुझे चैनल हो रहा है, पता नहीं किसका नाम है, विशाल और वी लेटर यहाँ पर मुझे स्ट्रांगली दिखाई देता है। सी लेटर दिखाई देता है, आर लेटर यहाँ पर मुझे दिखाई देता है, उसके बाद बी लेटर दिखाई देता है और जे लेटर है यहाँ पर, आई लेटर है, एल लेटर है, डब्ल्यू लेटर मुझे दिखाई देता है, जेड लेटर मुझे दिखाई देता है, के लेटर मुझे दिखाई देता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो नंबर्स, एंजल नंबर मुझे यहाँ पर दिखाई देता है, two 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 angel number strongly मुझे चैनल हो रहा है। आ, यहाँ पर सिंबल्स बना हुआ है एंजल नंबर 222। आ, ऐसा लगता है ये पर्सन की बर्थ डेट हो सकती है जैसे कि ग्यारह हो सकती है, दस हो सकती है, ग्यारह हो सकती है, या फिर ट्वेंटी वन हो सकती है, नाइनटीन हो सकती है, सिक्सटीन हो सकती है। इनके बर्थ डेट में एक ज़रूर रहेगा, वन नंबर ज़रूर रहेगा। एक तारीख हो सकती है, दस तारीख, ग्यारह तारीख, एक नंबर ज़रूर रहेगा। थर्टी वन हो सकती है, ट्वेंटी वन हो सकती है। ऐसी कुछ बर्थ डेट यहाँ पर आपकी है, आपके पर्सन की मुझे स्ट्रांगली फील हो रही है। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना कि पिछले साल बहुत से लोगों का लव लाइफ बहुत ही अच्छी थी, मतलब आपको पता ही नहीं चला कि ये साल कब गया। 2023 बहुत ही ब्यूटीफुल था आपके लिए, बहुत कुछ लेकर आया, एक दूसरे के साथ आपने जो टाइम स्पेंड किया, मतलब most beautiful year of your life कह सकते हैं आप, कि आपने नहीं सोचा था कि 2024 शुरू होगा और सब ये बुरा वक्त आपकी ज़िंदगी में शुरू होगा, किसके वजह से या क्या वजह हो सकती, कुछ भी नहीं सोचा आपने, बस आप चलते रहे। लेकिन ऐसा वक्त आया 2024 में जहाँ पर दूरियाँ और जो टेंशन आपने जो महसूस किया या फेस किया आपने, आप हिम्मत नहीं हारे, आप आपको विश्वास था कि भगवान मेरी परीक्षा ले रहा है या जो भी हो रहा है मुझे फेस करना है, मुझे हार नहीं माननी है, क्योंकि आपको हारना पसंद नहीं है। हमेशा आप जीतते आए हैं और आप जीतेंगे। आपको मतलब विश्वास था, भगवान के ऊपर विश्वास था, अपने प्यार के ऊपर विश्वास था। विश्वास जब रखते हैं तो चीज़ें पॉजिटिव हो जाती हैं। तो यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि अभी आपको पता है कि ये पर्सन आएंगे ज़रूर मेरे पास, मुझे फ़ोन तो करेंगे। और अभी आपको लगता है ना कि मुझे लाइफ पार्टनर की ज़रूरत है। आपको बहुत ज़्यादा अकेलापन सता रहा है, वो तो लोनलीनेस है या फिर अकेलापन है या बहुत ज़्यादा मतलब आप जो सैड रहते हैं उस टाइम कोई तो चाहिए आपको अपनी फीलिंग्स शेयर करने के लिए, बात करने के लिए, आपके साथ कहीं बाहर घूमने जाएं। इसलिए ये पर्सन को आप मिस करते हैं। मतलब इनके साथ वक्त आपका कब कट जाता है, दिन कब जा-, जाता है, कुछ भी पता नहीं चलता है। ये बेस्ट प्लानर हो सकते हैं। मतलब इनको अगर आप बताएंगे आपके पर्सन को कि बर्थडे है किसी का, तो ये बेस्ट प्लानर हो सकते हैं। कुछ प्लानिंग करना है, किसी रेस्टोरेंट में टेबल बुक करना है, केक किस टाइप का होगा, कौन से फ्लेवर का होगा, सब कुछ इनको मतलब ये बहुत ही क्रिएटिव मुझे दिखाई देते हैं। जैसे कि क्रिएटिव वर्क में इंटीरियर डिज़ाइनिंग वगैरह करना, या फिर, अम, जैसे कि डेकोरेशन का जॉब हो सकता है, डेकोरे-, डेकोरेशन का, पार्टीज़, ऐसे कुछ भी यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। या वाइब्स आ रही है, जैसे कि डीजे हो सकते हैं, मतलब कुछ क्रिएटिव करना, डेकोरेटिव, ऐसा कुछ सजावट का काम हो सकता है। ऐसे में इनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, या आपको भी हो सकता है, जैसे कि क्राफ्ट में इंटरेस्ट है, कुछ डेकोरेटिव्स आइटम खुद ही, खुद ही बनाते हैं घर में, जैसे कि फ्लावर पॉट्स, वाजेस, या फिर कुछ हैंगिंग्स, वॉल हैंगिंग्स वगैरह सब, पेंटिंग करना, रंगोली, ऐसे कुछ मुझे आपकी, अ, जैसे कि लाइक्स या हॉबीज़, अ, यहाँ पर फील हो रही है। तो ये पर्सन को ना आप समझना चाहते हैं, इनका सहारा बनना चाहते हैं, इनको तकलीफ में आप कभी नहीं देख सकते। हमेशा आप चाहते हैं कि ये खुश रहे और इनकी खुशी में ही आपकी खुशी जुड़ी हुई है। अगर ये पर्सन को थोड़ी भी तकलीफ होते हैं ना, या फिर ये आपको कभी-कभार बताते भी हैं कि आज मुझे ये टेंशन है, तो आप इतने परेशान हो जाते हैं ना कि आप सोचते हैं अरे भाई यार उस, उसको तो परेशानी है और मैं भी परेशान हो रही है, उसकी तकलीफ है लेकिन परेशानी तो मुझे हो रही है, मुझे तकलीफ क्यों हो रही है। मतलब वो जो कनेक्शन आप फील करते हैं ना, वो ही खास बात ये पर्सन को बहुत ज़्यादा सताती है, बहुत ज़्यादा याद आती है आपकी कि उनके लिए आप कितना परेशान रहते हैं। अगर उन्होंने नहीं खाना खाया तो आपको भूख नहीं लगती, मतलब ये कौन सा प्यार है, मतलब इतना प्यार आज तक वो पर्सन को किसी ने नहीं किया। और वो बात उनको कहीं ना कहीं आपके बारे में सोच सोच कर कभी-कभी वो स्माइल करते हैं, कभी-कभी उनके आंसू निकलते हैं और कभी-कभी वो बहुत ज़्यादा सैड भी हो जाते हैं, गिल्टी भी फील करते हैं कि सही वक्त पर आपका साथ नहीं दिया, एक गलत डिसीजन लिया आपसे अलग होने का या फिर आपको नो कांटेक्ट देने का। ये सबसे बड़ी भूल थी, सबसे बड़ी गलती थी उनकी ज़िंदगी की और वो सुधारना भी चाहते हैं, आपको प्यार देना चाहते हैं या जो आप डिजर्व करते हैं वो आपको खुशियां देना चाहते हैं। उनको भी अभी पता चला है कि अभी उनका भी वक्त आया है जहां पर उनको सीरियस होना पड़ेगा ज़िंदगी में और आपके साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, किसी और के साथ नहीं वो सोच सकते। जैसे कि आप नहीं सोच सकते इस पर्सन के सिवा और किसी के बारे में, वैसा वो भी नहीं सोच सकते और किसी के बारे में, क्योंकि उनका भी दिल कहीं ना कहीं आप में ही अटक गया है, आपके सिवा नहीं कुछ दिखाई देता है। तो अगर आप परेशान हैं कि मेरा वक्त कब आएगा, मेरे पर्सन का कॉल मैसेज कब आएगा, क्यों नहीं वो मुझे फ़ोन करते, ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चंस होते हैं। कमेंट सेक्शन में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं आ, कि क्या कब जाएगी थर्ड पार्टी, कब वो वक्त आएगा। तो क्या है ना, जब आप विश्वास रखते हैं, भरोसा रखते हैं डिवाइन के ऊपर, यूनिवर्स के ऊपर, तो चीज़ें बदलने लगती हैं, लेकिन धीरे धीरे। तो ऐसा ही मुझे यहाँ पर लगता है ना कि अभी वो वक्त आ रहा है, बहुत से लोगों की ज़िंदगी चेंज होगी। और जुलाई महीना ना जो सात नंबर है, बहुत से लोगों के लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आएगा, ऐसा मुझे स्ट्रांगली लगता है। क्लेम कीजिए सात नंबर को, क्योंकि जुलाई महीना में ऐसा लगता है बहुत से लोगों की ज़िंदगी संवर जाएगी, बहुत सारी गुड न्यूज़ आने वाली है। आ, सिर्फ रिलेशनशिप में ही नहीं, आपके करियर में ग्रोथ, आपके सपने सच होंगे। अगर आपने गाड़ी लेने का सोचा है तो वो बहुत से लोगों का सपना सच होते हुए मुझे नज़र आता है। किसी ने घर लेने का सपना देखा है तो वो भी सपना सच होते हुए मुझे नज़र आता है। यहाँ पर मुझे फील होता है कि आपके सपने बहुत हैं और वो पूरा करना चाहते हो, वो जिद है आप में। क्योंकि सात नंबर ऐसा है ना कि डीप नॉलेज गेन करना आपको बहुत अच्छा लगता है, हर चीज़ के बारे में बहुत जानना है इस पर्सन से। जैसे कि आप रिलेशनशिप में जाने से पहले इनके बारे में सब आपने देखा है कि इनको क्या पसंद है, मेरे साथ इनके मैच हो सकती है, नहीं हो सकती है। ऐसे ही आप रिलेशनशिप में नहीं गए, आपकी आदत ही नहीं है कि किसी को भी अपना बनाए, उसके बारे में जानना चाहते कि कैसे है उसकी आदत, क्या वो गुस्सा करता है, क्या वो खुश रहता है, क्या वो समझदार है, क्या वो विजडम नॉलेज से है, क्या जॉब में कैसा फोकस्ड है, करियर में कैसा फोकस्ड है। ये सब देखा है आपने चीज़ें और उसके बाद ही आपने इस पर्सन को अपनाया है। तो अभी इतनी देर के बाद इतनी सोच समझ कर आपने इस पर्सन को अपनाया है तो थोड़ी आप उनको छोड़ेंगे या भूल जाएंगे, नहीं भूलेंगे।
तो कंप्लीशन मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली दिखाई देता है। और ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है ना कि बहुत से लोगों को, अ, जैसे कि यहाँ पर एनर्जी है सत्रह, सत्रह की एनर्जी फिर से यहाँ पर आई है, साथ ही साथ इक्कीस की एनर्जी यहाँ पर आई है। सत्रह और इक्कीस, अ, जैसे कि हो सकता है कुछ ना कुछ बताना चाहते हैं, जैसे कि सत्रह घंटे में कुछ ना कुछ बदलाव आएगा आपकी ज़िंदगी में, कुछ तो पता चलेगा पर्सन की तरफ से, कम्युनिकेशन हो सकता है, या फिर इक्कीस घंटे में हो सकता है, या कुछ दिनों के बाद भी हो सकता है। यहाँ पर छः नंबर जैसे पहले आया था ना, तो छः, अ, दिन हो सकते हैं किसी के, अ, लिए बहुत ही लकी हो सकता है। छः नंबर आपके लिए आपका लकी नंबर हो सकता है, सिक्स नंबर सिक्स, जो हर बात, अ, कुछ ना कुछ हो जाता है, जैसे कि छः तारीख को या छः घंटे में, या छः नंबर आपके लिए लकी है। जहाँ पर भी आप गए हैं छः नंबर जब भी आपको मिला है तो आपके लिए बहुत ही लकी रहा है। तो यहाँ पर मुझे ऐसे ही लगता है आपकी स्ट्रांग एनर्जी है ना कि आप फोकस्ड हैं इस पर्सन को लेकर। और अभी आपको ऐसा लगता है, पहले जैसे आपको बहुत ज़्यादा टेंशन होता था, बहुत डिप्रेशन में या रातों को नींद नहीं आती थी, वैसा अभी आपको बिल्कुल फील नहीं होता है। आप में वो कॉन्फिडेंस आ गया है कि ये पर्सन मेरे हैं और मेरे पास ही आएंगे, ऐसा आपको लगता, लगने लगा है, जिसकी वजह से आजकल ना आप अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि आपने बहुत कुछ सोचा कि कितना मुझे परेशान होना है और कितना अपने आप को तकलीफ देना है। आप ये सोचते हैं कि ये पर्सन आज नहीं तो कल मेरे पास आएंगे, तो मैं अपने आप को तकलीफ क्यों दूं। जब यूनिवर्स चाहेगा, यूनिवर्स ने अगर पहले भेजा था इस पर्सन को मेरे ज़िंदगी में, और अगर यूनिवर्स चाहता है आगे भी हम दोनों का रिश्ता रहे, तो ज़रूर ये पर्सन लौट कर आएंगे। ये जो आप में आत्मविश्वास है ना, ये कहीं ना कहीं वो काम कर रहा है। वो कॉन्फिडेंस है ना, आपकी पॉजिटिव एनर्जी, वो आपके पर्सन को आपकी तरफ, आपके बारे में सोचने पर मजबूर कर रही है। तो ये पर्सन ना बहुत हैप्पी फील करते हैं जब भी आपके बारे में सोचते हैं। इनका जैसे कि सोच ना बदल जाती है और जब भी याद करते हैं बहुत ज़्यादा इमोशनल भी हो जाते हैं आपके बारे में सोचकर। और इनको आपका ख्याल भी है, मतलब ये आपको जैसे कि सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो करते हैं, वहाँ पर आपको ब्लॉक नहीं किया होगा, अ, सिर्फ नंबर ब्लॉक किया होगा। और ये ऐसा भी लगता है यहाँ पर किसी किसी के पर्सन ऑन ऑफ, अ, सिचुएशन है, जैसे कि ब्लॉक भी करते हैं, अनब्लॉक भी करते हैं, मतलब ये समझ नहीं थी इनमें कि क्या करना चाहिए। मतलब उनका प्यार भी है भी नहीं भी है भी नहीं भी, लेकिन अभी नहीं ऐसा होगा। अभी इनका प्यार है मतलब है, हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट के साथ ही आएंगे पर्सन। या फिर ये आपसे ऑलरेडी मैरिड है, आपके हस्बैंड है या आपके वाइफ है, तो आपके पास आना चाहती है या चाहते हैं, ऐसा मुझे लगता है। मतलब आपके पार्टनर का रीयूनियन दिखाई देता है। अगर आप सिंगल भी हैं तो भी ये आएंगे, अगर आप मैरिड भी हैं तो भी ये आएंगे।
यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि कोई डिवोर्सी है रिलेशनशिप में और उसका किसी के साथ रिलेशन था, जैसे कि सिंगल के साथ या मैरिड के साथ, और वो है कि जैसे कि डिवोर्स का वेट कर रही थी या कर रहा था, तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि उनका डिवोर्स होगा और आपका रीयूनियन होगा, ऐसा लगता है। कोई डिवोर्सी है उसका भी रीयूनियन मुझे यहाँ पर फील होता है स्ट्रांगली कि रीयूनियन होगा ही होगा। कॉल मैसेजेस आएंगे, उनकी तरफ से कुछ गुड न्यूज़ मिलेंगी। एक वादा किया था उन्होंने कि मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा या नहीं छोड़ूंगी, वो निभाना चाहते हैं। उनको लगता है कि अगर आपका साथ छोड़ेंगे तो बहुत कुछ गलत होगा उनकी ज़िंदगी में। कहीं ना कहीं वो गिल्टी फील करते हैं और वो बिलीव भी करते हैं जस्टिस में। आठ नंबर यहाँ पर स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट हो रहा है अभी। तो शनि की एनर्जी है, शनि देव की एनर्जी, और शनि देव जस्टिस करते हैं। अगर आपने अच्छा कर्मा किया है, किसी को दुख नहीं पहुंचाया है, तो चीज़ें आपकी ज़िंदगी में अच्छी होंगी। अगर आपने बुरा किया है इस जन्म में, पास्ट में या पास्ट लाइफ में, तो भी आपको इस जन्म में उसको भुगतान करना होगा, ऐसा मुझे लगता है। मतलब जस्टिस होगा। कर्मा फेस अगर आपका हो गया अभी, जो फेस बुरा वक्त आपकी ज़िंदगी में आया, आपने सोचा कि ऐसा क्यों मेरे साथ हुआ, तो ये आपका जस्टिस ही हो रहा है आपके साथ। अगर आपने अनजाने में भी कुछ कर्मा किया है जो आपको लगा कि चलो छोड़ दो या, तो उसका आपको जैसे कि बुरा करने के बाद ना अच्छा भी कर्म करना होता है, या फिर पास्ट लाइफ के कर्म भी होते हैं जो इस जन्म में आपको भुगतने पड़ते हैं। तो ऐसे में आपकी सोच जब तक पॉजिटिव रहती है, आप किसी के बारे में कुछ गलत नहीं सोचते, एक सही रास्ते पर चलते, हमेशा दूसरों को मदद करते हैं, तो सी, सीधी सीधी आपकी ज़िंदगी चेंज हो जाती है। उसका इफेक्ट आपकी लाइफ के ऊपर होता है, आपकी लाइफ बहुत सुंदर हो जाती है और आपके सपने सब सच हो जाते हैं, क्योंकि ब्लेसिंग्स रहती है। शनिदेव की ब्लेसिंग जिनके ऊपर है उनकी लाइफ तो बहुत ही खूबसूरत होती है। पैसा रहता है उनके पास, धन दौलत रहता है, सभी खुशियाँ रहती हैं और लव रिलेशनशिप में भी धोखे नहीं मिलते हैं। तो ये पर्सन आपको चीट नहीं कर रहे हैं या नहीं करना चाहते। अगर आप सोच रहे हैं ये पर्सन ने आपको धोखा दिया, दूरियां बना ली, आपको अवॉइड करने लगे, तो इनकी मजबूरी थी, समझने की कोशिश कीजिए, ये आपको धोखा नहीं दे सकते। ये आपके साथ ही आगे बढ़ेंगे, आपके साथ रिश्ता निभाएंगे। स्ट्रांगली मुझे फील हो रहा है, क्लेम कीजिए इस एनर्जी को। साथ ही साथ यहाँ पर आज जो लकी नंबर्स आपके लिए पहले आए थे वो सिक्स, फिफ्टीन, ट्वेंटी फोर, उसके बाद आठ आया, उसके बाद सात भी आया। तो ये नंबर्स कुछ ना कुछ कहना चाहते हैं, आपके लाइफ से रिलेटेड ज़रूर है और यही नंबर्स हैं जो बदलाव लाएंगे आपकी ज़िंदगी में।
तो अगर आप डिटेल में रीडिंग लेना चाहते हैं, आप चा-, जानना चाहते हैं कि क्या है आपके ऐसे प्लैनेट्स की इफेक्ट्स जो आपको परेशान कर रहे हैं, या फिर फ्यूचर आपका कैसा रहेगा, या फिर प्रेजेंट में आपके पर्सन आपसे अगर दूर है तो उनकी एनर्जी कैसी है, आप पर्सनल रीडिंग लेकर भी चेकआउट कर सकते हैं। क्या आपका नाम आपको परेशान कर रहा है, क्या आपके नाम की एनर्जी आपको इफेक्ट कर रही है, क्या आपका मोबाइल नंबर आपको, अ, बुरा मतलब बैड लक दे रहा है, ये भी जान सकते हैं आप पर्सनल रीडिंग के थ्रू। तो आज के रीडिंग में इतना ही। अगर ये रीडिंग ज़रा भी आपके साथ रेजोनेट किया है, आपको अच्छा लगा है, पॉजिटिव लगा है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे अपनी सोशल मीडिया के ऊपर। Thank you so much, thank you all of you, thank you angels, thank you universe.